A special thanks to Sarathi TVS Garia Dhalai Beach near Khudiram metro station Kolkata. Check description for more information. Hey guys, मेरा नाम है शोभिक और आप सभी का स्वागत है राइडिंग मशीन की एक नई फ्रेश कमाल वीडियो में। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो TVS NTorq BS6 2022 की मॉडल, और यहाँ पे दोस्तों ये लाइटनिंग ग्रे कलर के नाम के साथ आता है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो लोग भी मार्वल के फ़ैन है तो यहाँ पे उनके लिए मैं बता दूँ कि ये Thor Edition है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हैमर वगैरह आपको देखने को मिल जाएगा, लाइटनिंग वगैरह की स्टिकर वगैरह आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो जो लोग थॉर की फ़ैन है उनके लिए ये ड्रीम स्कूटर होने वाला है। यहाँ पे इसकी जो ओवरऑल डिज़ाइनिंग है, जो ग्राफिक्स है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे। और 2018 से दोस्तों ये जो स्कूटर है वो स्पोर्टी स्कूटर की जो सेगमेंट था उसको फुलफिल कर रहा है। तो यहाँ पे इसकी कंप्यूटर आज भी दोस्तों मिलना मुश्किल है। फ्रंट लुक से शुरुआत करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो हैंडल बार काउल के ऊपर आपको यहाँ पे इंडिकेटर्स देखने को मिलता है और ट्राई एरो भी देखने को मिल जाता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है बीइंग अ इंडियन ब्रांड। और फ्रंट एप्रन के बारे में बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो एवेंजर्स की लोगो आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। नंबर प्लेट का जगह भी यहाँ पे दिया गया है। उसके नीचे आप लोग देख सकते हो फुल एलईडी डीआरएल के साथ आपको हेडलाइट सेटअप देखने को मिलता है, जहाँ पे हाई बीम, लो बीम और डीआरएल सब कुछ एलईडी में है। दिखने में काफ़ी ज़्यादा स्पोर्टी है। ये डिज़ाइन दोस्तों हम लोग देखते आ रहे हैं रेस एडिशन से, तो यहाँ पे ये काफ़ी अच्छा मूव है। फ्रंट मडगार्ड पे भी आपको डुअल टोन फिनिश देखने को मिलता है, मैट और ग्लॉसी ब्लैक में। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो स्टिकरिंग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया किया गया है। Super squad की ब्रांडिंग है, एवेंजर्स की लोगो है और साथ में आपको थॉर की हथौड़ा का भी यहाँ पे स्टिकर दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा। फ्रंट में आपको 12 इंच का एलॉय व्हील देखने को मिल जाता है। साथ में दोस्तों टायर प्रोफाइल के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे 100 सेक्शन की फ्रंट टायर देखने को मिलता है, साथ में 12 इंच का भी है। तो काफ़ी ज़्यादा मोटे मतलब बाइक जैसा ही यहाँ पे टायर प्रोफाइल दिया गया है। ब्रेक के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे पेटल डिस्क देखने को मिल जाता है, जो कि सिंक ब्रेकिंग सिस्टम के साथ आता है, जो कि 220 mm की है। और यहाँ पे सिंगल पिस्टन कैलिपर यूज़ किया गया है और दिखने में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बढ़िया और कॉम्प्लीमेंट करता है। और आपको यहाँ पे रिम टेप भी देखने को मिलता है NTorq के नाम से, यहाँ पे आप लोग देख सकते हो, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे। गाइस वेट के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे 118 केजी की वेट देखने को मिलता है, जो बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत कम भी नहीं है। और यहाँ पे आपको 155 mm की ग्राउंड क्लियरेंस देखने को मिलता है। अगर 160 होता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता। फोल्डेबल फुट पेग्स आपको देखने को मिल जाता है। ओवरऑल दोस्तों इसकी जो स्टाइलिंग वगैरह है काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा मुझे ये जो मॉडल है इसके हिसाब से। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो रेड कलर में आपको इंजन की फ़ैन भी देखने को मिलता है। तो यहाँ पे दोस्तों राइड द लाइटिंग का ब्रांडिंग भी दिया गया है। तो यहाँ पे NTorq की जो बैजिंग है वो भी दोस्तों यहाँ पे मैट में देखने को मिलता है। तो काफ़ी अच्छा स्टाइलिंग को कॉम्प्लीमेंट कर रहा है। और यहाँ पे दोस्तों जो साइलेंसर की मफलर वगैरह है तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जैसा पहले आता था 2018 में वैसे ही है, यहाँ पे कोई भी चेंजेस नहीं किया गया है। सी वी टी I रेव यहाँ पे दिया गया है, तो आवाज़ इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। तो मैंने इसको रिकॉर्ड नहीं किया, नेक्स्ट टाइम शायद से मैं करूँगा। दोस्तों यहाँ पे 110 सेक्शन की आपको रेयर टायर देखने को मिलता है, जो कि अगेन 12 इंच का है। तो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मूव है, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादातर स्कूटर आपको 10 इंच के रेयर व्हील के साथ मिलता है। तो यहाँ पे ये एक काफ़ी अच्छी बात है। और यहाँ पे दोस्तों आपको टायर हगर भी देखने को मिलता है, तो यहाँ पे इंजन में गंदगी फैलने से इसको काफ़ी हद तक रोक देता है। और यहाँ पे पीछे की जो मडगार्ड है उसको काफ़ी मतलब एक दो साल पहले ही इसको एक्सटेंड कर दिया गया था, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो ओवरऑल दोस्तों इसकी जो रेयर की प्रोफाइल है आप लोग जैसे पहले था वैसे ही है। यहाँ पे आपको जो टर्न इंडिकेटर्स है वो बाइक जैसा ही देखने को मिलता है। वैसे रेयर मडगार्ड दोस्तों थोड़ा अगर और स्पोर्टी किस्म का होता, मुझे पता नहीं कैसा, लेकिन अगर होता तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगता है स्कूटर में। आप अपना कमेंट मुझे बताइए। दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो रेयर मतलब लाइट की प्रोफाइल है, जो रेयर प्रोफाइल है ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा बढ़िया किस्म की है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो फेक ईयर विंड्स भी आपको देखने को मिलता है। पीछे दोस्तों आपको 130 mm की ड्रम देखने को मिलता है और रिफ्लेक्टर वगैरह भी यहाँ पे दिया गया है, जो कि BS6 नॉर्म्स के साथ मैंडेटरी बन जाता है। दोस्तों यहाँ पे इंजन के बारे में बात करें तो आपको 124.8 सीसी की single cylinder four stroke air cooled fuel injected engine देखने को मिल जाता है, जो कि किक स्टार्ट के साथ आता है BS6 होने के बाद भी। और यहाँ पे आपको थ्री वाल्व इंजन भी देखने को मिलता है, जहाँ पे मैक्स पावर है 6.9 किलोवाट की और मैक्स टॉर्क है 10.5 न्यूटन मीटर की। तो यहाँ पे टॉर्क काफ़ी ज़्यादा आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ पे बाकी सारे जो 125 सीसी सेगमेंट की स्कूटर है उससे ये काफ़ी अच्छा परफॉर्म करेगा, जैसे कि ये करता है, मतलब रेसिंग वाला एक स्कूटर आप इसको समझ सकते हो। दोस्तों यहाँ पे इसकी माइलेज वगैरह तो उतना ज़्यादा आपको देखने को नहीं मिलेगा, आपको 25 से 30 मैक्सिमम देखने को मिल सकता है, कंपनी जितना भी क्लेम करे, क्योंकि मैं भी स्कूटर को पहले ओन करता था। दोस्तों यहाँ पे साइड स्टैंड आपको मिलता है, लेकिन वहाँ पे आपको कट ऑफ सेंसर नहीं दिया गया है एज ऑफ नाउ. दोस्तों बटन्स के बारे में बात करें तो आप लोगों को यहाँ पे इंजन किल स्विच भी देखने को मिलता है, साथ में आपको हैजर्ड लैम्प की भी स्विच यहाँ पे दिया गया है, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ऑप्शन है। और यहाँ पे आपको सेल्फ स्टार्ट भी देखने को मिल जाता है राइट साइड में। लेफ्ट साइड के स्विचेस बारे में बात करें तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो आपको अपर डिपर के साथ बस लाइट भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे दोस्तों टर्न इंडिकेटर्स की स्विच भी आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरीके का है। और हॉर्न यहाँ पे सिंगल हॉर्न ही दिया गया है, तो उतना ज़्यादा लाउड भी नहीं है, लेकिन ठीक ठाक सही है। दोस्तों यहाँ पे आपको पार्किंग लॉक भी देखने को मिल जाता है, जो कि TVS की स्कूटर्स में आते हैं। काफ़ी बढ़िया फीचर है, अगर आप स्लोप में भी इसको खड़ा करके लॉक कर देते हो तो ये आगे पीछे बिल्कुल भी नहीं होगा। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। दोस्तों यहाँ पे इसकी मीटर कंसोल के बारे में बात करें तो ये फुल्ली लोडेड एक मीटर कंसोल है जो कि 2018 से आ रहा है। उसके नीचे आपको Super squad की ब्रांडिंग भी देखने को मिलता है। ब्लूटूथ कनेक्ट तो इसके साथ आता ही है पहले से, जब ये लॉन्च हुआ था उस टाइम पे किसी भी स्कूटर में नहीं आता था। तो यहाँ पे दोस्तों फुल्ली फंक्शनल, मतलब यहाँ पे आपको ट्रिप मोड्स वगैरह, आपको टाइम देखने को मिल जाता है, इंजन टेम्परेचर, फ्यूल गेज सब कुछ यहाँ पे मिल जाता है। आपको यहाँ पे पावर और इको मोड की इंडिकेटर भी देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे दोस्तों आप लोग इसके through turn by turn navigation भी कर पाओगे, जो कि काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ऐप के साथ आता है, NTorq में जो ऐप वगैरह आता है। दोस्तों यहाँ पे कीज़ को आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा फोर व्हीलर जैसा है, मतलब हट्टा कट्टा की यहाँ पे दिया गया है। इग्निशन में ज़्यादा कुछ नहीं है, आपको ऑन और ऑफ का ही ऑप्शन देखने को मिलता है। दोस्तों यहाँ पे हुक मिलता है फ्रंट में, जो कि उतना ज़्यादा मजबूत नहीं लगा मुझे। और यहाँ पे दोस्तों आप एक्स्ट्रा ग्लव बॉक्स भी लगा पाओगे, जो कि कंपनी फिटेड है। यहाँ पे अगर आप शोरूम या Service सेंटर में बोलोगे तो आपको ये अलग से मिल जाएगा परचेस करने को। दोस्तों यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा मैट भी देखने को मिल जाएगा TVS की तरफ से इस मॉडल के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो जो स्पेस है सामने उतना ज़्यादा तो नहीं है, लेकिन फुटरेस्ट के लिए ठीक ठाक है। आप लोग चीज़ें वगैरह अगर ज़्यादा कैरी करते हो तो ये उस चीज़ के लिए नहीं बना है। सीट्स के बारे में बात करें दोस्तों, सीट्स काफ़ी ज़्यादा वाइड है, दो लोग के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। और यहाँ पे दोस्तों सीट सॉफ्टर साइड में है मैं कहूँगा। और दोस्तों यहाँ पे सीट की जो स्टिचिंग है रेड में आता है, NTorq की ब्रांडिंग भी आपको देखने को मिलता है। तो ओवरऑल दोस्तों काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। और टॉप प्रोफाइल दोस्तों आप लोग देख सकते हो काफ़ी अच्छा है। पीछे की जो सेक्शन है काफ़ी ज़्यादा स्लिम है, जो कि बाइक जैसा फील देता है इस वाले स्कूटर को। और आपको यहाँ पे जो रेयर ग्रैब रेल है वो स्प्लिट में देखने को मिलता है, कुछ एपाचे जैसा यहाँ पे है, लेकिन थोड़ा सा वाइड है, बड़े है। दोस्तों एक चीज़ जो स्कूटर में मुझे थोड़ा सा आउटडेटेड लगा है, अगर आपको फ्यूल फिलिंग करना है तो आपको की निकाल के यहाँ पे साइड में लगाना पड़ेगा, उसके बाद दोस्तों आप फ्यूल फिल कर पाओगे। दोस्तों यहाँ पे पुश लॉक ही दिया गया है, लेकिन यहाँ पे दोस्तों आपको 5.8 लीटर की ही टैंक देखने को मिलता है, जो उतना ज़्यादा कम भी नहीं है, बहुत ज़्यादा भी नहीं है। दोस्तों यहाँ पे अंडर सीट स्टोरेज उतना ज़्यादा नहीं है, मतलब छोटा सा एक हेलमेट आपको यहाँ पे शायद से फिट हो जाए। और मोबाइल चार्जिंग की ऑप्शन यहाँ पे आपको सीट के नीचे देखने को मिलता है, जो कि यूएसबी कनेक्टर के साथ, मतलब स्लॉट के साथ ही आता है, तो आपको अलग से कनेक्ट वगैरह नहीं करना पड़ेगा, इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। और सीट में आपको लाइट भी देखने को मिल जाता है, जो कि रात में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है। ओवरऑल इसकी जो स्टाइलिंग है, जो matte black, silver, glossy black के साथ किया गया है और रेड कलर भी काफ़ी जगह यूज़ किया गया है, तो वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको कैसा लगा है। दोस्तों इसकी ऑन रोड प्राइस Kolkata में है one lakh twelve thousand four hundred approx. और यहाँ पे आप लोग अगर Kolkata में हो, आप डिस्क्रिप्शन में जाके सारथी TVS से इसको बुक कर सकते हो। और यहाँ पे दोस्तों वीडियो अगर यहाँ तक देख लिया आपने, वीडियो को LIKE भी कर देना, चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर दीजिए और वीडियो को SHARE ज़रूर कर देना। दोस्तों मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वाली वीडियो में। Till then stay safe and keep riding.